सीता पुर्जिले में इस्टार इंडिया लायुक की खबर का बड़ा असर देखने को मिला है दरसल बता दे कि मिस्रिक तैसील छेतर का ये पूरा मामला था यहाँ पर गाओं के लोग नलकूप के पास खड़े होकर धरना दिये थे दरसल ट्रांसफार्मर चार महीने से फुका हुआ था और बदला नहीं जा रहा था अधिकारियों से शिकायत कर चुके थे खबर चलने के महें चार गंटे बाद सक्ते में आये बिजली विभाग ने ट्रांसफार्मर नया रखवा दिया है ग्रामीडों में कुछ संतोज जगा है ग्रामीडों का कहना है कि काफी दिनों बाद ये समस्या हाल हुई है इसको लेकर के ग्रामीड काफी लंबे समय से परेशान थे और शिकायतें भी कर चुके थे इस्टार इंडिया लाइफ की खबर का बड़ा असर फुका हुआ ट्रांसफार्मर खबर चलते ही ततकाल हरकत में आया सासन और प्रसासन फुके हुए ट्रांसफार्मर को ततकाल बदला गया और जो लाइने गडबड थी वो भी दुरुस्त की गई तेज तर्रार सीतापुर जन्पत के जिला अधिकारी अनुश सिंग ने ततकाल निर्देश जारी कर नए ट्रांसफार्मर की कराई विवस्था आए इस संबंध में बात करते हैं कुछ किसान भाईयों से जो किसान भाई ज्यादा पैसे खर्च करके भी अपने फसलों की सिचाई नहीं कर पा रहे थे जिनकी फसले सूख रही थी उनको मिली बड़ी राहत आईए बात करते हैं कुछ किसान भाईयों से इस्टार इंडिया लाइफ के लिए मिसरिक से आसिफ जिलानी जिले भर में मंदिर और मस्जिदों से उतारे गए 683 लाउडी स्पीकर नगर छेत्र में सबसे ज़्यादा थी संक्या सिधापुर जिले के स्पी आर्पी सिंग के पब्लिक रिलेशन आफिसर ने मंगलवार को ये जानकारी दिये उन्होंने जानकारी देते हुए बताया कि नगर सरकिल, सदर सरकिल, लहरपूर, विस्मा, महोली, सिधावली, मिसरिक, महमूदाबाद में ये कारवाई हुई है दरसल इस्थानी ये जो सियों हैं उनको इस बात की जिम्मेदारी दी गई थी इसके चलते स्वेच्छा से 683 लाउडी स्पीकरों को मंदिर और मस्जिदों से उतार लिया गया है अब 395 लाउडी स्पीकर की जो ध्वनी है उसको कम कराए गया है इसी के तहट आपको बता दे कि नगर सरकिल जो है वहाँ 113 इनकी संख्या थी जिसमें से 58 लाउडी स्पीकरों की संख्या को कम कराए गया है ये सभी लाउडी स्पीकर मंदिर और मस्जिदों पर लगे हुए थे